तो चलिए छात्रों, बोर्ड परीक्षा पूर्व अभ्यास क्वेश्चन पेपर 2023 का विषय आपका देखिए, विज्ञान का सेट आपका डी का कक्षा आपका 10 का संपूर्ण क्वेश्चन पेपर आपका लेके आ चुका हूं और ये क्वेश्चन पेपर पूरा रियल है, आपको डाउट नहीं करना है। हर एक सेट का आपका आंसर यहाँ पे लगातार दिया जा रहा है। कक्षा 10 का विज्ञान का देखिए पूरा आपका यहाँ पे पेपर आ चुका है और इसके एक एक आंसर भी आपको मैं पे देखिए आपका लिखित सोल्यूशन भी आपका यहाँ पे लेके आ चुका हूँ। टोटल आपके इसमें आपके 22 क्वेश्चन है और आज मैं आपको यहाँ पे देखिए 22 क्वेश्चन के आपको आंसर देने वाला हूँ। देखिए क्रम से आपको दिखाते हैं। तो यहाँ पर देख सकते हैं मेरे पास यहाँ पे बोर्ड द्वारा जारी आपका मॉडल आंसर, आपको ऐसे लिखने पर ही पूरे 75 में से 75 नंबर आप लेके आओगे। तो एक एक क्वेश्चन का आपका यहाँ पे आंसर मैं आपको दिखाऊंगा। देखिए यहाँ पे क्वेश्चन एक का आंसर और इसके बाद आपका पाँच का आंसर देखिए, छः का आंसर और इसके बाद आपके पे सातवें का आंसर और आठवें का आंसर। हर एक क्वेश्चन दस, ग्यारह, बारह और आपका तेरहवा, चौदह, पंद्रह, देखिए हर एक क्वेश्चन का आपका आंसर है पंद्रह का है और लास्ट में देखिए आपको यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा आपका यहाँ पे बाईसवां, ठीक है। तो यहाँ पे हर अथवा सहित आपको आंसर मिलेंगे। क्वेश्चन ये आपका बाईस का आपका आंसर और इसका आपका देखिए अथवा सहित आपको आंसर आपको यहाँ पे मिलेंगे। हर एक क्वेश्चन के आपके यहाँ पे अथवा सहित आंसर है। ये देखिए आपका अथवा का आंसर मिलेगा, साथ में आपको यहाँ पे साबुन और अपमार्जक क्वेश्चन इक्कीस का भी आंसर है और इसके साथ आपका यहाँ पे देखिए धमनी और सिरा का आपका अथवा सहित आंसर मिलेगा और इसके पहले का आंसर देखिए आपका यहाँ पे आक्सी और अनाक्सी श्वसन, तो सभी के आंसर मिलेंगे और बहुत ही बेहतरीन तरीके से ये पेपर कंप्लीट करेंगे। चलिए चैनल पर पहली बार विजिट करें, वीडियो को दिल से लाइक करें, साथ में आपको चैनल को सब्सक्राइब कर लेना जिससे आपको आने वाले हर एक वीडियो का सबसे पहले आपको नोटिफिकेशन मिले।
क्या बात है सर, क्या बात है सर, क्या बात, ये बात है। अरे सर क्या बात।
यहाँ से स्टार्ट होता है आपका सही विकल्प वाले क्वेश्चन। तो इसमें आपका देखिए आठ नंबर क्वेश्चन थे, तो आठ नंबर के क्वेश्चन के आपको यहाँ पे सभी के आंसर आपको लिखित आंसर चलिए आपको दिखा देते हैं। ये रहे आपके आठ क्वेश्चन और इनके आंसर आपको सभी के आंसर देखिए यहाँ पे आपका सेट डी का होता है। पहले का आंसर देखिए आपका पे उपयुक्त दोनों होगा, दूसरे का आंसर आपका दस होगा, तीसरे का आंसर म्यूकस, चौथे का आंसर मरकरी, पांचवें का आंसर पीयूष ग्रंथि, छठे का आंसर आमीटर और यहाँ पे आपका सातवें का आंसर हेपेटाइटिस और आठवें का आंसर आपका मिट्टी हुआ, ठीक है। इसके बाद क्वेश्चन देखिए आपका यहाँ पे सही जोड़ी आता है दूसरे का, तो सही जोड़ी का क्वेश्चन पहले आप देख लो, यहाँ पे कोई दिक्कत है नहीं। देखिए ये पेपर आपका यहाँ पे दिया गया है, आपके यहाँ पे सही जोड़ी आपके यहाँ पे ये दिए गए हैं, तो इनके आंसर देखिए सभी के आंसर आपको यहाँ पे लिखा हुआ मिल रहा है। आपको यहाँ पे सिंपल तरीके से आपको यहाँ पे सीधे सीधे सामने उसमें अपघटन, बुझा हुआ चूना, कैल्शियम हाइड्रोक्साइड, पित्त आपका लीवर, कार्बन का आपका रू हीरा, श्रवणेंद्रिय का कान, प्रतिरोधकता का मात्रक आपका ओमीटर, हाइड्रा में प्रजनन मुकुलन और पश्च दृश्य आपका उत्तल लेंस का, ठीक है। इसके बाद आपका यहाँ पे आता है रिक्त स्थान वाले क्वेश्चन। तो अगर इनके आंसर की बात करें तो आप यहाँ पे देखिए इनका आंसर मैंने आपको दिखाई दिया था। तो क्वेश्चन तीसरे का देखिए पूरा आंसर आपको यहाँ पे लिखित आंसर आपको ये मिल जाएगा। पहले का आंसर अचालक, दूसरे का आंसर अनैच्छिक, तीसरे का अचालक, चौथे का लैंगिक, पांचवें का अनुवांशिकता, छठे का आंसर अवतल लेंस, सातवें का आंसर आपका वर्ण विक्षेपण। और इसके बाद क्वेश्चन देखिए आपका पे आता है एक वाक्य में उत्तर के लिए। तो एक वाक्य में उत्तर आपके सात नंबर के थे। पहला क्वेश्चन विद्युत घंटी में किस प्रकार का चुंबक का उपयोग किया जाता है, और दूसरा क्वेश्चन विद्युत चुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न करने वाले स्रोतों के नाम। तो देखिए आपका यहाँ पे आंसर आपका यहाँ पे मिल जाएगा। देखिए पहले का आंसर आपका स्थायी चुंबक का प्रयोग किया जाता है, दूसरा आपका देखिए छड़ चुंबक और आपका यहाँ पे धारा मापी। और इसके बाद तीसरे का आंसर देखिए आपका यहाँ पे क्वेश्चन लिखा गया है, नेत्र लेंस की फोकस दूरी कौन सामंजित करता है। तो इसके बाद आपको यहाँ पे क्वेश्चन चौथा दिया है, मनुष्य में शुक्राणु जनन कहाँ पे होती है, लिंग निर्धारण करने वाले गुणसूत्र के नाम। चलिए आपको यहाँ पे सभी के आंसर दिखाते हैं। तो आपका देखिए तीसरे क्वेश्चन आपका आंसर यहाँ पे मिल जाएगा, पक्षमा भी हो जाएगा। और इसके बाद आपका वृषण शुक्राणु का आपका पे ये होता है और आपका यहाँ पे लिंग गुणसूत्र हो जाएगा। और आपका लेंस का देखिए सूत्र आपका एक बटे एफ बराबर एक बटा भी माइनस एक बटे यू. और इसके बाद आपका लास्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पे ये दिया गया है, अपघटक मृत जीवों के लिए कौन से पदार्थों का अपघटित करते हैं। तो इसका आंसर देखिए आपका पे लास्ट का आंसर आपको यहाँ पे ये मिल जाएगा सरल अकार्बिक यौगिकों में। इसके बाद क्वेश्चन देखिए आपका पांचवा आता है। तो पांचवा क्वेश्चन में आपको क्या दिया गया है, लेंस की क्षमता से आप क्या समझते हैं और लेंस की फोकस दूरी आपको ज्ञात करने के लिए यहाँ पे बताया गया है ये होगा। और इसके बाद क्वेश्चन देखिए गोली दर्पण की आपका वक्रता त्रिज्या की परिभाषा, और या फिर आपको इसमें से एक गोली दर्पण की वक्रता त्रिज्या इतनी है तो आपको इसका फोकस दूरी ज्ञात करना है। चलिए अब आप इसके आंसर दिखाते हैं। तो क्वेश्चन पाँच का आंसर देखिए आपको यहाँ पे ये मिल जाएगा, लेंस की क्षमता क्या होती है। तो लेंस की क्षमता आपसे कोई पूछे तो लिखिए किसी लेंस द्वारा प्रकाश की किरणों का अपसरण या फिर अपसरण करते हुए उस लेंस की क्षमता कहते हैं। संख्यात्मक रूप से लेंस के मीटर में व्यक्त करने के लिए फोकस दूरी का व्युत्क्रम उस लेंस की क्षमता कहलाता है। मात्रक क्या होता है, इसका मात्रक आपका डायप्टर होता है। और अथवा वाला क्वेश्चन आपको करना है तो आपको देखिए अथवा वाले क्वेश्चन का आंसर आपको यहाँ पे ये मिल जाएगा, तो आप इसका आंसर ये कर लो। इसके बाद क्वेश्चन छठा था, वक्रता त्रिज्या क्या है। तो वक्रता त्रिज्या के बारे में देखिए आपको यहाँ पे आंसर गोली दर्पण, जिस गोली दर्पण का कोष भाग होता है उसे गोली कोष की त्रिज्या फिर गोली दर्पण की वक्रता त्रिज्या कहते हैं। अथवा दिया है देखिए गोली वक्रता त्रिज्या आपको यहाँ पे ये दिया गया है आर का मान और फोकस दूरी आर बटे टू, तो एफ का मान बीस बटे दो यानी आपका यहाँ पे टेन सेंटीमीटर आपका यहाँ पे आंसर आ जाएगा। इसके बाद क्वेश्चन देखिए सातवां, तो सातवां क्वेश्चन यहाँ पे दिया गया है फ्लेमिंग के बाएं हाथ का नियम या फिर आपका विद्युत फ्यूज क्या है, इसका आपको उपयोग लिखना था, है ना। और या फिर आपका यहाँ पे देखिए गैल्वेनीकरण की परिभाषा और दिश धारा में आपको दो स्रोत का नाम। चलिए आपको यहाँ पे आंसर इनका दिखाते हैं। तो देखिए आपको आंसर आपको ये मिल जाएगा। तो सबसे पहले यहाँ पे आपका फ्लेमिंग के बाएं हाथ का नियम, तो यदि बाएं हाथ की तर्जना मध्यमा और अंगूठे को परस्पर लंबवत दिशा में फैलाएं तो तर्जनी चुंबकीय क्षेत्र की दिशा और मध्यमा चालक प्रवाहित की धारा की आपको संकेत करती है और इसे कहते हैं फ्लेमिंग का बाएं हाथ का नियम। अथवा क्वेश्चन था फ्यूज तार क्या है, तो फ्यूज तार वह युक्ति है जिसकी सहायता से किसी विद्युत परिपथ में होकर जाने वाली धारा का अधिकतम सीमा नियंत्रित की जा सकती है। आठवां क्वेश्चन था गैल्वेनोमीटर क्या है, तो लिखिए परिपथ में धारा के मापन और धारा में बहने की दिशा को प्रदर्शित करने वाले उपकरण को गैल्वेनोमीटर कहते हैं। अथवा क्वेश्चन था दिश धारा के आपके स्रोत के आपको नाम लिखना था, तो देखिए आप यहाँ पे लिख सकते हैं पहला आपका सौर विद्युत सेल, रासायनिक सेल और आपका पे दिश धारा। तो ठीक है कर लीजिए। इसके बाद क्वेश्चन देखिए यहाँ पे नवा नंबर, खनिज क्या है? तो पृथ्वी से प्राप्त वे पदार्थ जिनसे धातुएँ और उनके यौगिक उपस्थित होते हैं खनिज कहलाते हैं। और यहाँ पे अयस्क के बारे में पूछा गया है तो ऐसे खनिज जिनमें धातुओं को प्राप्त किया जाता है अयस्क कहलाता है, ठीक है। जैसे आपका एक बॉक्साइट, बॉक्साइट से आपका यहाँ पे एल्युमिनियम बनता है। और इसके अलावा देखिए क्वेश्चन अथवा गैंग क्या है? तो गैंग है अयस्क से उपस्थित अशुद्धियां, जैसे आपका यहाँ पे रेत मिट्टी आदि होते हैं उसे गैंग कहते हैं। और इसके बाद ध्वनिक यानी यानी सोनोरस क्या है? तो कठोर धातु या सतह से टकराने पर ध्वनि उत्पन्न करती है, ऐसी धातु को ध्वनिकता या फिर आपका सोनोरस कहते हैं, ठीक है। चलिए अगर क्वेश्चन की बात करें तो क्वेश्चन आप यहाँ पे ये देख सकते हैं, देखिए सभी क्वेश्चन आपके दिए गए हैं। ये आपका नौ नंबर क्वेश्चन खनिज और अयस्क बता दिया, गैंग और सोनोरस का। देख क्वेश्चन दसवां लिखा है जनन क्यों आवश्यक है, गर्भ निरोधक युक्तियों का आपको नाम लिखना है, अनुवांशिकता क्या है, इसके जनक कौन है, द्विसंकर क्रॉस की आपको परिभाषा लिखना है, ठीक है। और इसके साथ क्वेश्चन बार बार देखिए विभवांतर या फिर प्रतिरोध या फिर अथवा में देखिए विद्युत लेपन या फिर आपका ओम का नियम, तो इनमें से आपको यहाँ पे कोई भी कर लेना है। चलिए आपको आंसर दिखाते हैं पूरे, ठीक है। देखिए क्वेश्चन आपका यहाँ पे दसवां क्वेश्चन था आपका यहाँ पे, ये आपका देखिए जनन आपका यहाँ पे बात कर रहा है जनन का, तो आपको आंसर ये करना है। और गर्भ निरोधक युक्ति कौन सा है, शुक्रवाहिकाओं को अवरुद्ध कर देना या फिर हार्मोन संतुलन हेतु दवाएं, यह भी महिलाओं के लिए आपका होता है। इसके बाद क्वेश्चन देखिए आपका ग्यारहवा, अनुवांशिकता क्या है, तो जीवधारियों में पीढ़ी दर पीढ़ी विभिन्न लक्षणों का संचरण अनुवांशिकता कहलाता है। द्विसंकर क्रॉस पूछ रहा है तो दो विपरीत लक्षणों को लेकर कराए गए संकरण को द्विसंकर क्रॉस कहते हैं। और क्वेश्चन देखिए बारहवां क्या है, विभवांतर, तो विभवांतर विद्युत क्षेत्र में एकांक धनावेश को एक स्थान से दूसरे स्थान तक ले जाने की किया गया कार्य बिंदु के मध्य विभवांतर कहलाता है। और प्रतिरोध चालक द्वारा किए गए विद्युत प्रवाह को उत्पन्न रुकावट उस चालक का प्रतिरोध कहलाता है। और इसके बाद देखिए क्वेश्चन पूछा गया है विद्युत लेपन क्या है, तो इसके बारे में विद्युत लेपन का आपको नियम, पहले आप क्वेश्चन देख लो। क्वेश्चन आपका ये देखिए आपका बारह तक आंसर तो आपको पहले यहाँ पे देख ही लो। ये आपका विद्युत लेपन क्या है, तो किस विद्युत द्वारा किसी धातु पर अन्य वस्तु की परत चढ़ाना यहाँ पे कहलाता है विद्युत लेपन। ओम का नियम पूछा गया है तो आप लिख सकते हैं यदि किसी ताप आदि भौतिक अवस्थाएं अपरिवर्तित रखी जाए तो उसके प्रतिरोधक के सिरों के बीच उत्पन्न विभवांतर उसमें प्रवाहित धारा के समानुपाती होता है। क्वेश्चन देखिए तेरहवा क्या लिखा है, ग्लोबल वार्मिंग क्या है और यहाँ पे खाद्य जाल किसे कहते हैं, तो इसका आंसर देखिए आपको यहाँ पे ये मिल जाएगा आपका ग्लोबल वार्मिंग। तो ग्रीन हाउस प्रभाव के कारण पृथ्वी के तापमान में वृद्धि को ग्लोबल वार्मिंग कहते हैं। कारण क्या है, वृक्षों पर अति विनाश, जीवाश्म ईंधन दहन और तीसरा एरोसॉल का प्रयोग, ठीक है। और खाद्य जाल क्या है, अनेक खाद्य श्रृंखलाओं द्वारा परस्पर मिलकर बनाया गया एक जाल नुमा जटिल पथ खाद्य जाल कहलाता है। और क्वेश्चन देखिए चौदहवा, तो चौदह नंबर क्वेश्चन दिया है किसी पदार्थ एक्स विलयन के उपयोग सफेद करने के लिए होता है, इसका नाम लिखिए। रेडॉक्स प्रक्रिया क्या है उदाहरण सहित आपको बताना पड़ेगा। और अगर मैं इसके आंसर की बात करूं तो देखिए आपको यहाँ पे ये आपको आंसर दिया गया है, ये कर लीजिए आंसर। और इसके बाद रेडॉक्स के बारे में आपको यहाँ पे अभिकारक का उपचयन होता है और दूसरे का आपका अपचयन होता है, इसे कहते हैं रेडॉक्स प्रक्रिया। इसका आंसर आपका ये मिल जाएगा। और क्वेश्चन देखिए पंद्रह क्वेश्चन आपको दिया गया है, उष्मा क्षेपी अपक्रिया क्या है और उष्मा शोषी दोनों पूछा गया है। तो अगर आपको दोनों का आंसर की बात करूं मैं तो आपको आंसर देखिए उष्मा आपका क्षेपी आपका ये हो जाएगा अपक्रिया जिनमें उष्मा उत्सर्जित होती है, उष्मा क्षेपी अपक्रिया कहलाती है। देखिए मीथेन का आपका दहन हो जाएगा और उष्मा शोषी क्या है, देखिए जहाँ पे उष्मा का आपका यहाँ पे अवशोषण होगा यानी सोखता है, उस जैसे आपका बर्फ का आपका जल में बदलना, तो आपका यहाँ पे उष्मा शोषी हो जाएगा, ठीक है। चलिए इसके बाद क्वेश्चन देखिए आपका यहाँ पे आता है आपका सोलह नंबर क्वेश्चन पूछा गया है, इसका आपको ब्यूटेनोन का और हेक्सेनोन का आपको संरचना सूत्र और एथेनोइक और, और प्रोमेपेंटेन का यहाँ पे संरचना करना पड़ेगा। इसके साथ आपको सत्रह क्वेश्चन देखिए, इसको आपको संतुलित करना है, ठीक है। तो आप ये देख लो। और इसके बाद क्वेश्चन अठारहवां दिया गया है, प्रतिवर्ती क्रिया क्या है, तंत्रिका कोशिका का नामांकित चित्र, दृष्टि दोष क्या है, प्रिज्म से प्रकाश के अपवर्तन का चित्र और ऑक्सी और अनाक्सी श्वसन श्वसन का आपको चार अंतर, धमनी और शिरा में अंतर, साबुन और अपमार्जक में अंतर, चा, प्रथम चार हाइड्रोकार्बन के नाम और उनके संरचना सूत्र, व्यंजक चूर्ण और इस धावन सोडा और बेकिंग सोडा के अंतर। चलिए आपको एक एक करके आंसर दिखाते हैं। देखिए तो क्वेश्चन सोलह में आपको ब्यूटेनोन का आपके पे संरचना पूछा गया था, तो आपको यहाँ पे संरचना आपको यहाँ पे ये करना है। वीडियो अच्छी लगे दिल से वीडियो आपको लाइक करना है, ठीक है। देखिए यदि आपको यहाँ पे कोई दिक्कत है तो आप यहाँ पे Telegram ज्वाइन करके यहाँ पे अच्छे से इसका आंसर आप यहाँ पे PDF प्राप्त कर सकते हैं। हेक्सेनल आपका देखिए इसका आपको यहाँ पे आपका संरचना सूत्र अथवा क्वेश्चन देखिए आपको यहाँ पे एथेनोइक अम्ल का और आपको यहाँ पे ब्रोमोपेंटेन का आपको यहाँ पे संरचना बनाना था। और क्वेश्चन सत्रह में आपको यहाँ पे ये आपको समीकरण आपको यहाँ पे संतुलित करना था, ठीक है। तो देखिए आपको यहाँ पे सभी के आपको संतुलित कर दिए गए हैं, M G plus C L two को M G C L two, और इसके बाद आपका पे उसमें अपघटन अपक्रिया है तो आपका पे यह आपका ये हो गया और इसके आपका संयोजन अपक्रिया, ठीक है। और इसके बाद आपका यहाँ पे देखिए ये भी आपका संयोजन अपक्रिया है, ये आपका संयोजन और ये आपका अपघटन, तो आपका यहाँ पे ये हो जाएगा। क्वेश्चन आपका अठारहवां था, प्रतिवर्ती क्रिया क्या है, तो बे अनैच्छिक क्रियाएं जो किसी प्रेरण उद्दीपन या फिर किसी प्रतिक्रिया के फलस्वरूप प्रतिवर्ती क्रिया कहलाती हैं। जैसे हम किसी वस्तु गर्म छूते हैं तो एकाएक अपने हाथ हटा लेते हैं और संवेदनाओं को संवेदी अंगों से संवेदी तंत्रिकाओं के लिए माध्यम से मेरुरज्जु तक पहुँचा दिया जाता है और पेशी प्रेरणा या फिर उद्दीपन के अनुसार कार्य करता है, जैसे हाथ उठ जाता है, ठीक है। अथवा क्वेश्चन था कोशिका का आपका तंत्रिका कोशिका का नामांकित चित्र, देखिए बहुत ही आपका द्रुमिका केंद्रक कोशिका काय तंत्रिका तंत्र और आपका यहाँ पे ये आपको अच्छे से चित्र बनाना पड़ेगा। और इसके बाद उन्नीसवां क्वेश्चन, दृष्टि दोष क्या है, तो जब कोई व्यक्ति निकट या फिर दूर की वस्तु स्पष्ट रूप से देख नहीं पाता है उसे दृष्टि दोष कहते हैं। आपके दो प्रकार होते हैं, पहला आपका देखिए निकट दृष्टि दोष और दूसरा आपका यहाँ पे दूर दृष्टि दोष, तो आपको यहाँ पे ये क्वेश्चन करना पड़ेगा। और इसके बाद देखिए क्वेश्चन अथवा क्वेश्चन देखिए प्रिज्म का प्रकाश का अपवर्तन कैसे होता है, आपको इसका चित्र आपको बनाना था।
आपतित किरण, अपवर्तित किरण, निर्गत किरण, प्रिज्म कोण, आपतन कोण, आपतन कोण, निर्गत कोण और आपको विचलन कोण, तो आपको यहाँ पे बनाना पड़ेगा। इसके बाद क्वेश्चन देखिए आपका बीसवा था, ऑक्सी और अनाक्सी श्वसन में आपको अंतर, तो यह देखिए ऑक्सीजन की उपस्थिति में होता है और यह उसके अनुपस्थिति में होता है, और यह क्रिया कोशिका द्रव और माइटोकॉन्ड्रिया में पूर्ण होता है और यह कोशिका द्रव में पूर्ण होता है। इसमें देखिए CO2 और H2 यानी आपका जल निकलता है, कार्बन डाइऑक्साइड और जल, और इसमें आपका देखिए CO2 और एल्कोहल उत्पन्न होते हैं। इसके में ग्लूकोज का पूर्ण अपचयन होता है, इसमें आपका अपूर्ण अपचयन होता है, यानी आपका आंशिक अपचयन होता है। इसके बाद क्वेश्चन था आपका धमनी और शिरा में अंतर, तो देखिए इसकी दीवारें मोटी मांसल और लचीली होती है। इसका देखिए आपका क्या होता है, थोड़ा आपका यहाँ पे आपका सकरा होता है। इसमें देखिए शरीर क्या है, संपूर्ण आपके शरीर में जाती है और यह रक्त को लेकर हृदय में एकत्रित करता है शिरा, ठीक है। जो आपको यहाँ पे नस दिखते हैं ना, तो नस आपका यहाँ पे शिरा कहलाता है। और इसमें ब्यूमेन संकीर्ण होता है, इसमें आपका ल्यूमेन चौड़ा होता है, ठीक है। इसमें कपाट बाल्ब नहीं पाए जाते हैं, इसमें कपाट बाल्ब पाए जाते हैं। तो आपको इस प्रकार से आंसर करना पड़ेगा। इसके बाद देखिए क्वेश्चन इक्कीसवां, साबुन और अपमार्जक में अंतर पूछा गया था। तो आप देखिए सोडियम या फिर पोटेशियम लवण होते हैं और यह एल्किल अम्लों की लंबे संकरण के सोडियम लवण होते हैं। ये देखिए कठोर जल के साथ अच्छा झाग देते हैं, नहीं देते हैं कौन, साबुन। और लेकिन आपको यहाँ पे अपमार्जक यानी आपको निरमा आपका देता है। यह कपड़े धोने के लिए उपयुक्त नहीं होते हैं कौन, नहाने वाला साबुन। देखिए हम जानते हैं कि यहाँ पे नहाने के लिए उपयोगी होते हैं, लेकिन यहाँ पे अपमार्जक क्या होते हैं, जैसे आपका निरमा आपके धुलाई के लिए आपका अच्छे होते हैं। ये जल के लिए उपस्थित कैल्शियम और मैग्नीशियम को अविलेय पदार्थ पाए जाते हैं। इसमें देखिए आपका यहाँ पे अविलेय पदार्थ नहीं बनाते हैं। इसके बाद क्वेश्चन अथवा कथा प्रथम चार हाइड्रोकार्बन के नाम, तो देखिए आपका मीथेन का, एथेन का, एथीन का और आपका एथाइन का, तो आपको इसका बनाना पड़ेगा। इसके बाद क्वेश्चन आपका बार बार था, देखिए विरंजक चूर्ण का नाम, तो कैल्शियम ऑक्सोक्लोराइड, सूत्र आपको C A O C L two, उपयोग है कागज और कपड़ों का रंग हटाने के लिए और कीटाणुनाशक के रूप में। धावन सोडा क्या है, इसका नाम सोडियम कार्बोनेट और आपका N A two C O three होते हैं। उपयोग होता है कांच और साबुन और कागज उद्योग में और घरों में साफ सफाई के लिए। और बेकिंग सोडा क्या होता है, देखिए इसका उपयोग सोडियम बाइकार्बोनेट और सूत्र आपका एन ए थ्री होता है, बेकरी उद्योग में होता है पाउडर के रूप में और सोडा अम्ल के अग्निशामक में होता है। देखिए तो हमने आप यहाँ पे देखिए पूरे आंसर आपको दे दिया हमने 22 का आंसर, फिर आपका 21 का आपका, इसके बाद आपको यहाँ पे देखिए धमनी और शिरा में अंतर और ऑक्सी अनाक्सी में अंतर, ये आपके सारे आंसर, दृष्टि दोष के आंसर, ये आपके 18 का आंसर, 17 का आंसर हो जाएगा, ये आपका 16 का आंसर, 15 का आंसर, सभी आंसर आपको एक एक करके 14 का आंसर, 13, 12, 11 और आपका 10, 9, 8, 7 और इसके बाद आपका 6 का आंसर, 5 का आंसर और ये देखिए क्वेश्चन नंबर 4 का आंसर और ये आपका 3 का आंसर, 2 का आंसर और आपका यहाँ पे 1 का आंसर। तो हमने आपको एक एक क्वेश्चन दे दिए हैं। I hope आपको वीडियो पसंद आई है, वीडियो दिल से पसंद आया है वीडियो को लाइक करें, साथ में चैनल को सब्सक्राइब करें। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।
और वो जो लाल वाला बटन है उसमें भूकंप लेके आओ या फिर भूचाल, मुझे नहीं पता, बस क्लिक हो जाना चाहिए।